नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. Lok Sabha चुनाव की गहमा गहमी का माहौल है। पांच चरण की वोटिंग हो चुकी है और आज छठवें चरण की वोटिंग शुरू हो चुकी है। आपको बता दें कि इसी बीच बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने मीडिया से बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि स-, इस दौरान उन्होंने कई सवालों के जवाब भी दिए। इसके साथ ही उन्होंने नौकरियों, गरीबी, जाति जनगणना जैसे मुद्दे पर भी बात की। बता दें कि tejashwi yadav बीते कुछ दिनों से पीठ दर्द से परेशान हैं और उन्हें चलने में भी समस्या हो रही है। इसे लेकर उनसे सवाल किया गया कि पीठ दर्द कैसा है। इस पर tejashwi yadav ने कहा कि पीठ दर्द तो है अभी, लेकिन बेरोजगारी, नौजवानों, गरीबों और महंगाई से जूझते आम नागरिक के दर्द से कम है। उन्होंने कहा कि ये दर्द चोट तो ठीक हो जाएगा, लेकिन सबसे पहले जो मुद्दा है लोगों की समस्याएं दूर करने का, वो ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि हमें इसके लिए सत्रह महीने का जो मौका मिला था, उस दौरान हमने पाँच लाख लोगों को नौकरी दी, तीन लाख नौकरियों को प्रक्रियाधीन करके आए हैं। इस तरह लोगों का हम पर एक विश्वास बना हुआ है। सवालों के सिलसिले में tejashwi yadav से जब पूछा गया कि कहीं ऐसा तो नहीं कि पूरे विपक्ष का बोझ आपके कंधे पर है तो उससे दर्द हो रहा है, तेजस्वी ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है। सबसे बड़ी जिम्मेदारी लोकतंत्र को बचाने की है। ये जिम्मेदारी सिर्फ तेजस्वी पर नहीं है, जनता पर भी है। बाबा साहब का जो संविधान है इसे बदलने की कोशिश की जा रही है और ऐसा कई नेताओं के वीडियो में भी देखा गया है। मंचों पर ये कह रहे हैं कि ये संविधान में बदलाव करेंगे, हमें चार सौ सीट दे दो। बिहार, एमपी, राजस्थान कहीं भी बोला गया है। बीजेपी का हिडन एजेंडा सामने आ गया है। बता दें कि इस जवाब के बाद जब तेजस्वी से कहा गया कि बीजेपी कहती है कि हमारा संविधान बदलने का कोई इरादा नहीं है, तेजस्वी झूठ बोल रहे हैं। इस पर तेजस्वी ने कहा कि लोकतंत्र को खत्म हो ही गया, लोकतंत्र तो खत्म हो ही गया। उन्होंने इंदौर, सूरत, चंडीगढ़ में हुए वाकये का जिक्र करते हुए कहा कि आपके पास लीडर ही नहीं कि अपने मनपसंद को वोट दे सके, तो लोकतंत्र को खत्म हुआ ही है, तो लोकतंत्र तो खत्म हो ही चुका है। इसके बाद उनसे पूछा गया कि बीजेपी आरोप लगाती है कि इंडिया गठबंधन वाले मुसलमानों को आरक्षण देना चाहते हैं। इस पर तेजस्वी ने कहा कि सत्रह महीने हम डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहे, हम लोगों ने कास्ट बेस्ड सर्वे किया, जाति जनगणना कराई। इस सर्वे के बाद हमने आरक्षण की सीमाओं को पिचहत्तर प्रतिशत बढ़ाया, ओबीसी, ईबीसी, एसएससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस का बढ़ाया।
हमने तो सबको दिया, जिसकी जैसी संख्या थी उसी हिसाब से हम लोगों ने दिया। इसके बाद तेजस्वी ने से अगला सवाल चुनाव में पारदर्शिता को लेकर पूछा गया। कहा गया कि आपकी जनसभा में भीड़ काफ़ी आती है, शोर काफ़ी मचता है, लेकिन बीजेपी कहती है कि सीट हमारी आती है। इस पर तेजस्वी ने कहा कि आपको हम बता दें, पिछले बार जो 2020 का चुनाव था उसमें सिर्फ ओवरऑल बाहर बारह हज़ार वोट का ही डिफरेंस रहा। हम लोगों ने कई बार उसमें कहा कि हमारी काउंटिंग को स्लो किया गया, जो चंडीगढ़ में हुआ था वैसा ही बिहार में हुआ था। तेजस्वी ने इस दौरान चुनाव में धांधली का आरोप भी लगाया। तेजस्वी से जब पूछा गया कि सबको सरकारी नौकरी की प्रॉमिस करेंगे, कितने को दे पाएंगे, तो उन्होंने कहा कि अभी विपक्ष के लोग सरकार में आ जाएं, एक सेकंड तीस लाख नौकरियां दे देंगे। जब पूछा गया कि कहां से लाएंगे तो उन्होंने कहा कि खाली पड़े हैं पद, उन्हें भर देंगे, बजट तो है तीस लाख का, तभी तो रिक्त है। बिहार में जैसा किया है वैसा ही करेंगे।